Hello and welcome back students, welcome back to Vision Academy. So CAP process में CBSE और ICSE बोर्ड वाले जो स्टूडेंट्स थे उनको यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रही थी कि कैसे हम सिलेक्ट करें, कैसे हम हमारे मार्क्स को फिल आउट करें, बिकॉज बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने CBSE या फिर ICSE बोर्ड के थे जिनके पास में मैथ्स के मार्क्स नहीं थे या फिर साइंस के मार्क्स नहीं थे 10th में। ओके, तो ICSE बोर्ड में मेजॉरिटी ये प्रॉब्लम आ रही थी कि ICSE बोर्ड के अगर स्टूडेंट हैं तो उन्होंने शायद से मैथ्स या साइंस को स्किप कर दिया था, कोई और सब्जेक्ट उसकी जगह ले लिया था, तो मैथ्स और साइंस उनके पास था ही नहीं और मार्क्स कैसे एंटर करे, कौन सी कैटेगरी में जाए, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रहा था। और एक जो सबसे बड़ी चीज़ थी यहाँ पे उठ के आ रही थी वो है कि Conversion Certificate के लिए यहाँ पे बहुत सारे लोगों का जो फॉर्म था उसको रिजेक्ट किया गया था कि वो लोगों ने Conversion Certificate अपलोड नहीं किया था। तो मैं बता देता हूँ कि Conversion Certificate क्या होता है, कैसे आप उसको बना सकते हैं। ओके, वो आप सिर्फ प्रिपेयर कर सकते हैं, बहुत ही ईजी, कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, उसका पूरा प्रोसेस मैं बता देता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहली चीज़ है कि अगर आपका ICSE बोर्ड का है तो कुछ इस तरीके से नज़र आता है। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो कैप में क्या कहा जा रहा है कि CET कैप में कि अगर ओके CET का कह, कैप राउंड में कहना है कि अगर आपके RESULT में, अगर आपके RESULT में ग्रेड है, फाइनल ग्रेड है, यहाँ पे परसेंटेज नहीं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे मार्क्स हैं ज़रूर हमारे पास में, एवरी सब्जेक्ट वाइज हमारे पास में यहाँ पे मार्क्स हैं। ओके, तो अगर हम देखें तो इंग्लिश लिटरेचर, यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज का जो है यहाँ पे परसेंटेज मार्क्स है यहाँ पे, फिर हिंदी जो है यहाँ पे मार्क्स है, फिर वैसे हिस्ट्री सिविक्स ज्योग्राफी उसका यहाँ पे मार्क्स है हमारे पास में, मैथमेटिक्स का इसका मार्क्स है। तो इस तरीके से हमारे पास मार्क्स ज़रूर है यहाँ पे, लेकिन उसी के साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे फाइनल जो एक होता है कि 98% फाइनल मिला है कि क्या मिला है, तो यहाँ पे आपको ग्रेड है। तो कैप राउंड में कहना है, कैप राउंड का कहना है कि यहाँ पे आपको ग्रेड नहीं, आपको एक aggregate percentage वाला कन्वर्जन, Conversion Certificate चाहिए। तो वो कैसे बनाएंगे वो देख सकते हैं। अब जैसे देखो एक चीज़ और है कि ये 10th में अगर मैं देखूँ तो यहाँ मैथमेटिक्स है, ओके, यहाँ पे मैथमेटिक्स है लेकिन साइंस नहीं, बट हमारे पास में अगर हम देखें जब हम फिल करते हैं तो हमको यहाँ पे मैथमेटिक्स, साइंस और इंग्लिश को फिल करना पड़ता है, जो कि हमारे RESULT में है ही नहीं। तो हमारे RESULT में अगर यहाँ पे जैसे हम मैथमेटिक्स देख सकते हैं लेकिन साइंस तो है ही नहीं, तो मैं क्या करूँगा इसके लिए, तो साइंस कैसे फिल करूँगा, वो सब चीज़ें मैं बताने वाला हूँ अभी यहाँ पे। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे देखूँ, ये CBSE का एक सैम्पल MARKSHEET है। यहाँ पे CBSE के सैम्पल MARKSHEET में भी अगर हम देखें तो देखिए यहाँ पे आपके पास में मार्क्स दिए गए हैं, टोटल मार्क्स आपको दिए गए हैं, लेकिन aggregate जो परसेंटेज होता है वो यहाँ पे मिसिंग है। यहाँ पे भी आपको एक फाइनल, यहाँ पे कोई भी aggregate percentage नहीं दिया गया। तो इसीलिए ऐसे रिजल्ट्स में जहाँ पे aggregate फाइनल परसेंटेज नहीं दिया गया उसके लिए Conversion Certificate को बनाना आपको पड़ेगा। कैसे बना सकते हैं, देखिए ये सिंपल तौर पे इस तरीके से आप बना सकते हैं। करना क्या होगा, ये आपका यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये आपका जो है this is your MARKSHEET. Okay, अब यहाँ पे हमारे पास में अगर हम ध्यान से देखें तो टोटल जो ऑब्टेन्ड मार्क्स है वो यहाँ पे लिखा गया है। ये ऑब्टेन्ड मार्क्स है हमारा, क्लियर है ये बात, आप सब लोगों को दिखाई दे रहा होगा ऑब्टेन्ड मार्क्स, ठीक है। ये आउट ऑफ टोटल कितने में से मिला ये तो आपको पता ही होगा कि पेपर कितने मार्क्स का था, हंड्रेड मार्क्स का था या वन फिफ्टी मार्क्स का, वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो, ठीक है। तो करना क्या है, ये एक टेम्पलेट है, इस टेम्पलेट के अंदर जस्ट आपको चीज़ों को एंटर करना है और इसको पीडीएफ में सेव करके प्रिंट आउट निकालना है और इसके ऊपर यहाँ पे साइन करना है। यहाँ पे आपका साइन आएगा, यहाँ पे आपके पेरेंट्स का साइन आएगा, ठीक है। तो इसमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो सिंपल से क्या करना है, ये ये जो है ये कॉपी, ये वर्ड कॉपी है, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसमें करना क्या है, सबसे पहली चीज़ कि आपका ईयर ऑफ पासिंग, ओके, सबसे ऊपर आपका यहाँ पे सबसे ऊपर Conversion Certificate में क्या आएगा, Conversion Certificate ये नाम आएगा यहाँ पे। उसके बाद में एग्जामिनेशन का नेम आएगा, तो यहाँ पे जैसे कि CBSE लिखा हुआ, अगर आप ICSE से थे तो आपको यहाँ वो जो नाम है वो डायरेक्टली देखिए, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आपको मिल जाएगा इधर पे कि council for Indian school certificate examination new Delhi, तो वो यहाँ पे आप सिंपली डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप वो नाम डाल देंगे एग्जामिनेशन, उसके बाद में ये नाम आप डाल देंगे। नाम डालने के बाद में ईयर ऑफ मतलब एग्जामिनेशन क्या था वो आप डाल देंगे। जैसे कि अगर आपको 2022 में हुआ था 2022 डालिए, 2023 में एग्जाम हुआ था तो वो डालिए, जो भी ईयर ऑफ आपका एग्जामिनेशन था वो यहाँ पे ईयर डाल दीजिए, ठीक है। उसके साथ में यहाँ पे नेक्स्ट लाइन पे हमारे पास में क्या है, नेक्स्ट लाइन पे है पासिंग ईयर। तो पासिंग ईयर कौन सा था वो आप डाल दीजिए। रोल नंबर आपका क्या था जो कि आपको मिल जाएगा आपके, जैसे कि यहाँ पे देखिए रोल नंबर का जगह है यहाँ पे, तो यहाँ पे रोल नंबर डाल दीजिए। Name of the candidate exactly जो प्रिंटेड आपके MARKSHEET में वही यहाँ पे नेम ऑफ द स्टूडेंट यहाँ पे है, तो नेम ऑफ द कैंडिडेट यहाँ पे आप एंटर कर देंगे, ओके। वैसे ही मदर्स नेम है यहाँ पे, फादर्स नेम है, school name of the school है, वो आप सब यहाँ पे एंटर कर, सारे डिटेल्स को आप एंटर कर देंगे। ये जो डैश डैश है ना इसको डिलीट कर दीजिएगा और उसकी जगह पे आपका जो भी नाम है, जो भी आपका रोल नंबर है, सब कुछ यहाँ पे एज इट इज़ डाल दीजिएगा। एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन का ऊपर जो ये नाम है चेंज करना मत भूलिएगा, ये मत रखिएगा, इसको चेंज करना है आपको, ठीक है। एग्जामिनेशन का नाम चेंज करना है। अगर CBSE है तो यही रहने दीजिएगा, आपका पासिंग ईयर यहाँ पे चेंज कर दीजिएगा, ठीक है। पासिंग ईयर आपका जो भी होगा, 2020 होगा, 2018 होगा, 2021 होगा, जो भी ईयर आपका पासिंग ईयर रहेगा वो यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। तो करना क्या है यहाँ पे, उसके बाद में नेक्स्ट नेक्स्ट आपके पास में यहाँ पे मैंने एक टेबल बनाया हुआ है, ओके। अगर आपके पास में छः से ज़्यादा सब्जेक्ट होंगे तो आप उसके हिसाब से इसके अंदर रोज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। रो को उसके अंदर इंक्रीज़ कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपका छः से ज़्यादा सब्जेक्ट, तो करना क्या है, यहाँ पे आपका सब्जेक्ट कोड है, सब्जेक्ट कोड को यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। जो भी यहाँ पे नाम है, ओके, जैसे कि सब्जेक्ट कोड के अलॉन्ग यहाँ पे नाम दिया हुआ है, राइट। ये एडिशनल सब्जेक्ट नहीं है, इसको नहीं डालना। एडिशनल सब्जेक्ट यहाँ पे जस्ट फॉर रेफरेंस है, मतलब कि इसका मीनिंग है कि एडिशनल सब्जेक्ट, तो ये मत डाल देना, ये कोई सब्जेक्ट का नाम नहीं है, ये जस्ट एक यहाँ पे एक तरीके से हेडलाइन है, तो वो नहीं चाहिए। तो सब्जेक्ट कोड और सब्जेक्ट का नाम एज इट इज, जो कि आपके MARKSHEET में ना एज इट इज उठा के यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। फिर मार्क्स ऑब्टेन्ड जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए मार्क्स ऑब्टेन्ड है, उसके सामने सब्जेक्ट के सामने उसका मार्क्स ऑब्टेन्ड आप डाल देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में आउट ऑफ कितने का वो पेपर कितने मार्क्स का था, हंड्रेड मार्क्स का था, मोस्टली हंड्रेड का रहता है तो हंड्रेड हंड्रेड यहाँ पे डाल देंगे। अगर कोई अलग मार्क्स का पेपर रहा होगा वन फिफ्टी या कुछ वो, तो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा उसको, ठीक है। फिर ये सबको ऐड करके मार्क्स जितने भी ऑब्टेन्ड थे सबको ऐड करना है आपको। ऐड करके यहाँ पे टोटल मार्क्स आप लिख दीजिएगा, ठीक है। इधर पे आप टोटल मार्क्स लिख देंगे। उसके बाद में क्या करना है, आउट ऑफ यहाँ पे जितना है इसका टोटल, जैसे कि यहाँ पे छः सब्जेक्ट का है तो सिक्स हंड्रेड मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। ये बात क्लियर है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको ये आपका जो मार्क्स का एक टेबल है वो बनाना है, ठीक है। अगर आपके छः से ज़्यादा सब्जेक्ट रहे होंगे, लाइक फॉर एग्जाम्पल सेवन या एट होंगे, तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे रोज़ को दो तीन रोज़ को और इंक्रीमेंट कर दीजिएगा आप, ठीक है। ये पूरा एडिटेबल फॉर्मेट में आपको सेंड कर रहा हूँ, ठीक है। एडिटेबल फॉर्मेट में है, एक ये वर्ड डॉक्यूमेंट है, ना कि एक पीडीएफ है। मैं सेंड कर दूंगा इसको, ये आपको टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक लगा दूंगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे इसको, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, आपको aggregate percentage ऑब्टेन्ड यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। Aggregate percentage obtained find करना है, तो उसके लिए क्या करोगे आप, सिंपल तौर पे जो कि आपका मार्क्स ऑब्टेन्ड है उसको डिवाइड करोगे किससे, आउट ऑफ मार्क्स से, और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो। कैलकुलेटर में इजीली आप फाइंड कर सकते हो, परसेंटेज निकाल पाओगे आप। यहाँ टोटल मार्क्स मिल गया है, ओके, आउट ऑफ मार्क्स है हमारे पास में, तो सिंपल तौर पे हम क्या करें, triple five divided by six hundred into hundred कर देंगे तो हमारा परसेंटेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिर्फ लिखना है, तो यहाँ पे क्या लिखना है आपको, यहाँ पे क्या लिखोगे आप, ये ट्रिपल फाइव जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है इंटू हंड्रेड कर रहे हैं और डिवाइड बाय सिक्स हंड्रेड। ये सिक्स हंड्रेड क्या है, ये सिक्स हंड्रेड यहाँ पे जो कि टोटल है। अगर आपका सेवन हंड्रेड होगा तो उसको चेंज कर दीजिए, ये पूरा चेंज करना है, सब आपको चेंज करना है। तो ट्रिपल फाइव आप चेंज करेंगे, यहाँ पे सिक्स हंड्रेड को आप चेंज करेंगे, हंड्रेड को एज इट इज़ रहने दीजिएगा, ठीक है। हंड्रेड को चेंज करने की जरूरत नहीं, because multiplication factor है परसेंटेज के लिए, ठीक है। तो ट्रिपल फाइव जो कि मार्क्स ऑब्टेन्ड है आपका, ये वाला मार्क्स इधर आ जाएगा और सिक्स हंड्रेड जो है वो इधर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपका कुछ भी बदलता है तो वो अकॉर्डिंगली आप चेंज कर दीजिएगा। फाइनल जो आपको परसेंटेज आता है उसको यहाँ पे लिख दीजिएगा, इसको यहाँ पे डिलीट कर दीजिएगा, इसकी जगह पे आपका परसेंटेज लिख दीजिएगा। फिर यही जो परसेंटेज है उसको नेक्स्ट लाइन में यहाँ पे कॉपी कर दीजिएगा, इसको डिलीट करके यहाँ से इसको हटा के ये 92 जो भी यहाँ पे आपको आता है, जैसे 93 आता है, 87 आता है, जो भी आता है उसको यहाँ पे आप शिफ्ट कर दीजिएगा, ठीक है। क्लियर है इतनी सी बात। इतना सब हो जाने के बाद में क्लियरली इतना बनने के बाद में आप क्या करोगे, इसका एक प्रिंट आउट ले लोगे, ठीक है। इसका एक प्रिंट आउट लेके आप यहाँ पे अपना साइन करोगे, यहाँ पे आपके पेरेंट्स में से किसी का भी साइन, या तो आपके मम्मी का या फिर पापा का, किसी का भी, मदर फादर का, किसी का भी चलेगा। नाम नीचे लिखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मदर है तो मदर का नाम लिख देना यहाँ पे, फादर है तो फादर का नाम। यहाँ पे आप साइन करोगे और यहाँ पे आप अपना नाम लिखोगे। आप चाहिए तो यहाँ पे एडिट भी कर सकते हो, आप एडिट करके ही प्रिंट आउट निकालो, ठीक है। एडिट करके ही प्रिंट आउट निकाल सकते हो, वो भी चलेगा यहाँ पे, ठीक है। नेम ऑफ द पेरेंट की जगह पे आपका जो भी पेरेंट का नेम है एक्स वाई जेड यहाँ पे टाइप कर लो और फिर प्रिंट निकालो। यहाँ पे अपना नाम जो है उसको टाइप कर लो और फिर प्रिंट निकालना, ठीक है। तो ये दोनों नाम भी आप यहाँ पे टाइप करके फिर प्रिंट कर सकते हो, ओके।
तो इतना करने के बाद में, ठीक है, एक आपको यहाँ पे सब ये एडिट करके, फाइनल एडिट करके इसका एक प्रिंट आउट लेना है और साइन करना है इसका। फिर आप क्या करोगे, फिर ये आपका जो MARKSHEET है वो MARKSHEET और इसको साथ में एक पीडीएफ में स्कैन करोगे, ठीक है। ये दोनों जो पेजेस हैं, ये पेज आपका वन होगा, ये पेज आपका टू होगा। पहले आपका फर्स्ट पेज पे आपका MARKSHEET चाहिए, सेकंड पेज पे आपका Conversion Certificate चाहिए। इन दोनों को आप क्या करोगे, दोनों चीज़ें हम हमको चाहिए। पेज वन पे क्या रहेगा आपका MARKSHEET और पेज टू पे आपका रहेगा Conversion Certificate. इन दोनों को एक पीडीएफ में, ओके, एक सिंगल पीडीएफ में कंबाइन करना है और अपलोड करना है, ठीक है। एक सिंगल पीडीएफ में, वापस बता रहा हूं, ओके, प्लीज ध्यान से सुनिएगा कि सिंगल पीडीएफ में पहला पेज आपका, अगर आप ICSE बोर्ड से हैं तो सिमिलर थिंग आप ICSE बोर्ड के RESULT के साथ भी कर सकते हैं, जैसे कि ये है तो इसका भी Conversion Certificate बना सकते हैं। फर्स्ट पेज पे आपका फर्स्ट जो पेज रहेगा, ओके, फर्स्ट पेज पे आपका RESULT या फिर MARKSHEET रहेगा, सेकेंड पेज पे आपका Conversion Certificate रहेगा, ठीक है। और इसको कंबाइन करके एक साथ में एक पीडीएफ बनाना है, ओनली वन पीडीएफ फाइल बनाना है, ठीक है। याद रखिएगा ओनली वन पीडीएफ फाइल, दो तीन पीडीएफ फाइल नहीं बनाना, एक ही पीडीएफ फाइल में पहला पेज आपका MARKSHEET, दूसरा पेज आपका Conversion Certificate रहेगा, उसको आपको अपलोड करना है, ओके। ये बात क्लियर हो गई यहाँ पे। अब देखो, अब बात करते हैं कि मार्क्स अपडेट के बारे में, ठीक है। मार्क्स अपडेट करने में बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी, तो जैसे कि आप क्वालिफिकेशन अगर सेक्शन पे जाओगे, ओके, अगर आप क्वालिफिकेशन सेक्शन पे जाते हो तो यहाँ पे आप SSC सिलेक्ट करोगे। SSC का मीनिंग क्या है, मैंने दोपहर में बताया था कि SSC का मीनिंग यहाँ पे है 10th standard, ओके, HSC का मीनिंग यहाँ पे है 12th standard, ठीक है। तो आप SSC सिलेक्ट करोगे, ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करोगे, नेक्स्ट करोगे, आपके पास में ऐसा पेज ओपन होगा। तो आपको क्या करना है, अगर आप CBSE सिलेक्ट करना चाहते हो, ठीक है, ध्यान से सुनो, अगर आप CBSE सिलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे बोर्ड स्टेट में आप क्या सिलेक्ट करोगे, ऑल इंडिया, ठीक है। बोर्ड स्टेट में आप ऑल इंडिया सिलेक्ट करोगे, बोर्ड नेम में आप सिलेक्ट करोगे central board of secondary education Delhi select करोगे आप, ठीक है। तो इस तरीके से आप CBSE बोर्ड को सिलेक्ट कर पाओगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे मार्क्स एंटर कर देना। अब समझो कि इनकेस, समझो कि आपको साइंस इनकेस नहीं था, ठीक है, अगर मैं बोलूँ कि साइंस चलो किसी रीज़न वॉज, मतलब किसी रीज़न की वजह से नहीं था अगर आपको फॉर एग्जाम्पल, तो आप क्या करोगे सिंपल में, अगर आपको नहीं है तो कोई डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल तौर पर यहाँ पे क्या करोगे, मैथमेटिक्स में जैसे 75 मिला है अगर आपको आउट ऑफ 100 तो यहाँ लिख दो, ऑटोमेटिकली यहाँ परसेंटेज आ जाएगा। साइंस में अगर समझो साइंस सब्जेक्ट ही आपको नहीं था तो आप क्या करोगे, यहाँ पे जीरो डाल दो, यहाँ पे भी जीरो डाल दो तो जीरो परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अगर सब्जेक्ट आपको नहीं है, ठीक है, आपके RESULT में वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं है तो वो सब्जेक्ट के सामने जीरो जीरो डाल दो, जीरो परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद में अगर हम बात करें इंग्लिश की, तो जैसे जो भी होगा इंग्लिश तो मैंडेटरीली सबको रहा ही होगा, तो यहाँ पे जो भी आपको मार्क्स मिला होगा मार्क्स यहाँ एंटर कर दो, यहाँ पे आउट ऑफ हंड्रेड कितना मिला था वो एंटर कर दो। aggregate मार्क्स कितना हो रहा है आपका, जैसे समझो कि यहाँ पे ट्रिपल फाइव हमारा होता है, यहाँ ट्रिपल फाइव डाल देंगे, यहाँ पे सिक्स हंड्रेड डाल देंगे, ऑटोमेटिकली परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएंगे और सेव पे मैं क्लिक कर दूंगा। ये बात हुई CBSE की। सिमिलर थिंग हमको ICSE के साथ भी करना है। तो अगर आप ICSE बोर्ड से हैं, ओके, अगर आप ICSE से हैं तो ICSE कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं? बोर्ड स्टेट में आप ऑल इंडिया सिलेक्ट करोगे और बोर्ड नेम में आप सिलेक्ट करो council for Indian school certificate examination New Delhi, ये आप सिलेक्ट करोगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में मैथमेटिक्स समझो अगर आपको नहीं था तो मैथमेटिक्स के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे जीरो डाल दो, यहाँ पे जीरो डाल दो, ऑटोमेटिकली परसेंटेज यहाँ पे जीरो परसेंट हो जाएगा। साइंस भी अगर आपको नहीं था तो जीरो जीरो डाल दो, जो था उसको वो उसका मार्क्स एंटर करो, जो नहीं था उसकी जगह पे जीरो जीरो डाल दो, तो यहाँ पे जीरो परसेंट आ जाएगा। इंग्लिश था तो इंग्लिश का सेवेंटी फाइव यहाँ पे जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको आया था आउट ऑफ हंड्रेड तो यहाँ पे डाल दो सेवेंटी फाइव परसेंट आ जाएगा। फाइनल aggregate मार्क्स आपको कितना हो रहा है वो डाल दो यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल समझ लो कि फाइव सेवेंटी फोर हो रहा है आउट ऑफ सिक्स हंड्रेड, तो हम इसे डाल देंगे तो यहाँ पे परसेंटेज ऑटोमेटिकली आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है ये बात? परसेंटेज आपको एंटर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, परसेंटेज ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होता है। तो जो सब्जेक्ट आपको नहीं था उसकी जगह पे जीरो जीरो डाल के सेव कर दो, ठीक है। सेव करके फिर आप आगे प्रोसीड कर सकते हो। इसी तरीके से अगर आप HSC के लिए भी अप्लाई करना चाहते हो, मतलब कि 12th standard का भी मार्क्स अगर आप एंटर करना चाहते हो तो इसी तरीके से आप उसका भी एंटर कर सकते हो। अगर वो भी ग्रेड सिस्टम है तो उसका भी Conversion Certificate लगेगा। तो ग्रेड वाला कोई भी सर्टिफिकेट होना, किसी का भी कोई भी ग्रेड वाला सर्टिफिकेट होना, तो चाहे CBSE हो, ICSE हो या फिर कोई अदर बोर्ड है जहाँ पे ग्रेड सर्टिफिकेट आपको मिला है तो उसको Conversion Certificate लगाना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है वहाँ पे, ठीक है। ये I hope so ये बात पूरी क्लियर हो चुकी है आप सभी लोगों को। सो, यहाँ पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और अगर आपको ऐसे और भी अपडेट्स हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर वीडियो अच्छा तो लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा अपने और भी फ्रेंड्स के साथ जो कि CBSE बोर्ड या फिर ICSE बोर्ड से होंगे। और साथ में व्हाट्सएप ज्वाइन कर लो, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, बिकॉज वहीं पे मैं सेंड कर रहा हूँ इसका जो डॉक्यूमेंट फाइल है वो सेंड कर रहा हूँ, वर्ड फाइल, आप उसको एडिट कर सकते हो और Conversion Certificate बना सकते हो आपका, ठीक है। So I hope so this is very clear to you. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and good bye.